बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा सात मार्च से जम्मू कश्मीर के दौरे पर हैं और इसको लेकर कांग्रेस जो है वो ये आरोप लगा रही है कि नड्डा यहाँ पर जो डिलिमिटेशन की रिपोर्ट आई है उसमें कुछ बदलाव अपने हिसाब से करने के लिए आ रहे हैं, यानी कि ये डिलिमिटेशन की रिपोर्ट आम लोगों के लिए नहीं बल्कि बीजेपी के नेताओं को फायदा देने के लिए ही बनाई गई है और अब इसमें खरीद फरोख्त जो है वो की जानी है और इसके लिए भाजपा के जो सीनियर लीडरशिप है जो कि दिल्ली से यहाँ पर आएगी वो आगे का काम करेगी। मेरे साथ मौजूद है रविंदर रैना जी जो कि जम्मू कश्मीर भाजपा के अध्यक्ष हैं। रविंदर जी, फिर खरीद फरोख्त का दौर शुरू हो रहा है?
देखिए, अभी तो डीलिमिटेशन कमीशन की प्रक्रिया जो है उसको कमीशन जिसके chairman honourable justice supreme court की जस्टिस रंजना देसाई जी हैं, वो कर रही हैं और अपने एसोसिएट मेंबर्स के साथ उन्होंने ड्राफ्ट रिपोर्ट शेयर की है। फिर उनसे उन्होंने राय मांगी, ऑब्जेक्शन, सजेशंस। फिर उसके बाद जब वो उन्होंने ड्राफ्ट तैयार किया तो डाइसेंटिंग नोट उनसे मांगा और अब वो डाइसेंशन नोट के बाद वो पब्लिक डोमेन में आएगा। पब्लिक डोमेन में आम जनता, चुने हुए डीडीसी, बीडीसी, पंचेस, सरपंचेस, म्युनिसिपल कमेटियों के जो वो कारपोरेटर, काउंसलर और वार्ड मेंबर्स हैं, उनकी बारी होगी कि वो अपनी राय रखेंगे। सभी पॉलिटिकल लीडरों के राय होगी कि वो अपने कमीशन के साथ बात करें। अब चूंकि कांग्रेस तो जम्मू कश्मीर से समाप्त हो गई है, कांग्रेस है कहां मेरे को बताओ। कांग्रेस का सूपड़ा साफ है। कांग्रेस ना जम्मू रीजन में है और ना ही कश्मीर घाटी में है। और कांग्रेस कौन सी कांग्रेस? गुलाम नबी आजाद साहब वाली कांग्रेस या जो जीए मीर साहब वाली कांग्रेस या एक और कांग्रेस? कौन सी कांग्रेस की आप बात करते हैं?
मैं यूथ कांग्रेस की बात कर
अब ये तो चौथी कांग्रेस आपने बता दी। इसलिए मैंने कहा कांग्रेस तो है ही नहीं है। Congress is nowhere in Jammu and Kashmir.
रहा हूं। आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष किस लिए आ रहे हैं कल?
Congress, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जम्मू कश्मीर में आ रहे हैं, वो अपने कार्यकर्ताओं से मिलेंगे, पदाधिकारियों से मिलेंगे, वरिष्ठ नेताओं के साथ उन्होंने मुलाकात करनी है। उसके बाद माँ वैष्णो देवी जी के दरबार में जाके माथा टेकेंगे, कार्यकर्ताओं से मिलेंगे। हम सब जानते हैं डिलिमिटेशन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद जम्मू कश्मीर में चुनाव है, तो चुनावों पर स्वाभाविक रूप से कार्यकर्ताओं से चर्चा होगी और हम पूरी तरीके से जब भी चुनावी रणनीति बनाते हैं तो मैदान में उतरने से पहले पूरी रणनीति बना के उतरते हैं।
आरोप ये है कि आप अपने लिए तो समय निकाल लेते हैं चुनावों से पहले, लेकिन अपोजिशन को ऐन मौके पर ही बताते हैं, तब उन्हें समय नहीं मिलता। इस बार भी ऐसा होगा।
मैं कहता हूं, मैं कहता हूं अगर अपोजिशन वाले घर में सोए हैं तो मैं उनको जाके कैसे उठा के बोलूं जनाब आप भी इलेक्शन की तैयारी करो। कितने बार हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह साहब ने कहा है कि डीलिमिटेशन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद छह आठ महीने में जम्मू कश्मीर में चुनाव होंगे। ये तो सब न्यूज चैनल्स में आया, अखबारों में आया, पब्लिक डोमेन में है। उसके बाद भी अगर कांग्रेस पार्टी ये कहे कि नहीं वो यहाँ आ रहे हैं चुनावी राजनीति में, यहाँ सरकार बनाने के लिए, सरकार लोगों ने बनानी है। और मोदी साहब ने जिस तरीके से जनता की भलाई के काम किए हैं, यकीनन जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, जम्मू कश्मीर में बीजेपी का चीफ मिनिस्टर होगा। इसीलिए तो ये कांग्रेसी भाग रहे हैं।
नहीं, बीजेपी का होगा या हिंदू सीएम होगा?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का होगा, भारतीय जो भी होगा भारतीय जनता पार्टी का होगा।
चेहरा आपने सेलेक्ट कर लिया?
देखिए, चेहरा तो पहले जनता का आशीर्वाद मिलेगा, पहले एमएलए जीत के आएंगे तो उसके बाद एमएलए की मीटिंग होगी और चेहरा भी ढूंढ लिया जाएगा।
कांग्रेस कांग्रेस को लेकर आपने कहा कि कौन सी कांग्रेस, गुलाम नबी आज़ाद का आपने जिक्र किया, उनके जो भतीजा हैं वो आपके पार्टी में ज्वाइन किए, तो क्या कहीं जो दूसरी कांग्रेस गुलाम नबी आज़ाद की आप जिक्र कर रहे हैं वो भी तो कहीं आप अपनी तरफ खींचने की कोशिश में तो नहीं है?
देखिए, हमारे दरवाजे सबके लिए खुले हैं और बड़े मन से हम काम करते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने कहा था, छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता और टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। इसलिए एक कार्यकर्ता का, नेता का मन समुंदर के जैसा होना चाहिए, वो सबको अपने में समा लेता है। इसलिए एक समुंदर की तरह भारतीय जनता पार्टी जो है, एक विशाल हृदय के साथ हम काम करते हैं। और आप देख रहे हैं, जो कभी-कभी दूसरी राजनीतिक दलों के रुए रवां नेता होते थे, सब भारतीय जनता पार्टी में हैं। और आने वाले दिनों में और देखिए,
तो नहीं, मैं क्या ये उम्मीद लगा लूं कि गुलाम नबी आज़ाद भी एक दिन भाजपा का कमल यहाँ पर लगाकर मिलेंगे?
देखिए, अगर वो, मैंने कहा अगर वो इस प्रकार का मन बनाते हैं तो मुझे बहुत खुशी होगी और मैं स्वयं कदम आगे बढ़ाकर उनका भारतीय जनता पार्टी में स्वागत करूंगा।
तो कांग्रेस ने तो कहा कि जिस शख्स को आपने ज्वाइन करवाया है मुबस्सिर के नाम से, वो भी कांग्रेस से वाबस्ता नहीं है।
चलिए, कोई बात नहीं, वो तो कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, इससे परेशान नहीं होना, हमें अपना काम करना है।
जी। डिलिमिटेशन की रिपोर्ट अब तक पब्लिक डोमेन में नहीं है, इसको लेकर भी बहुत सवाल उठ रहे हैं।
देखिए, उसकी प्रक्रिया है, जब तक डिलिमिटेशन कमीशन के जो एसोसिएट मेंबर्स हैं, पहले जब रिपोर्ट तैयार करने के बाद एसोसिएट मेंबर जो ऑनरेबल मेंबर पार्लियामेंट हैं, जिसमें दो भारतीय जनता पार्टी के और तीन नेशनल कॉन्फ्रेंस के मेंबर पार्लियामेंट हैं कश्मीर घाटी से, उनको दी गई और उनको कहा गया कि ऑब्जेक्शन या सजेशंस दीजिए। पंद्रह दिन उनको दिए गए और उसके बाद उसमें जब थोड़ी सी चेंजेस की गई जो सुझाव मेंबर पार्लियामेंट्स ने दिए थे, उसके बाद पुनः एक डाइसेंशन नोट मांगा गया परिसीमन आयोग द्वारा सभी एसोसिएट मेंबर से। और अब मुझे लगता है कि बहुत जल्द, चूंकि वो 4 मार्च तक आखिरी डेट थी और सभी ऑनरेबल मेंबर पार्लियामेंट्स ने अपने डाइसेंशन नोट्स दे दिए हैं और उसके बाद ये पब्लिक डोमेन में आएगी। फिर पब्लिक डोमेन में जब आएगी, आम जनता, सभी राजनीतिक दलों के नेता, DDC, BDC, panches, sarpanches, honourable corporators, councillors, ward members, सब अपनी
अपोजिशन तो कहती है, अपोजिशन ने तो कहा कि सारी सेटिंग रविंदर रैना जी करते हैं <laughs> और सीटें अपने हिसाब से आपने डिजाइन की है।
देखिए, मन घड़ंत आरोप।
कुछ एक ऑडियो कॉल्स भी आपकी वायरल।
नहीं, वो सब फेक है। मैंने आपको पहले भी इसकी जानकारी दी। वो एक 20 एक सेकंड का एक ऐसा ऑडियो जिसमें तीन अलग अलग ऑडियोज को क्लिप करके, क्लब करके बनाया गया है। मैंने उनको कहा था कि आप ओरिजिनल वाला एक बार चलाओ तो सही, वो कहाँ है आपके पास? तो वो तो एक उसको एडिट किया किया गया था। मेरे कुछ साथियों ने कहा कि हम कोर्ट के अंदर, ऑनरेबल हाई कोर्ट में डेफेमेशन केस करते हैं, मानहानि का दावा उन सब के खिलाफ करते हैं जिन्होंने वो चलाया भी है तो बनाया भी है। हमने कहा यहाँ रोज ही होता है जनाब, दुनिया सब जानती है, पब्लिक सब जानती है कि हम कैसे हैं, हम कितनी ईमानदारी से काम करते हैं। और डीलिमिटेशन कमीशन के मेंबर्स हैं, उनका अपना काम है। रविंदर रैना का काम जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करना है, संगठन की ताकत को बढ़ाना है, नए नए लोगों को बीजेपी में जाना है। रविंदर रैना का काम डीलिमिटेशन की सीटें बनाना नहीं है।
अभी क्या क्या बदलाव किए गए हैं? क्योंकि न्यूज़पेपर में तो आ रहा है कि ये होगा वो होगा, लेकिन आप बताइए आपकी तरफ से क्या वहां पर सजेशन दिए गए?
देखिए, बहुत सारे सजेशंस हम लोगों ने दिए हैं। जैसे सुचेतगढ़ असेंबली सेगमेंट जो है वो समाप्त कर दी गई थी, उसको दोबारा से बनाया जाए, इसके लिए काफ़ी प्रयास हुआ है। वहाँ के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, श्यामलाल चौधरी साहब जो वहाँ से एमएलए रहे हैं और बाकी के साथियों ने भी काफ़ी इस पर परिश्रम किया है। उसके साथ साथ आपने ये मरालियाँ जो पटवार हल्का है, यहाँ इंदिरा नगर, ब्रिज नगर, खारियाँ का ये तमाम एरिया जो है बिश्ना के साथ जोड़ दिया गया था, जबकि ये आर एस पुरा और जम्मू साउथ के साथ था, तो इसके लिए हमने कहा है। इसी प्रकार परगवाल का जिक्र किया है कि परगवाल को अखनूर के साथ के बजाय उसको छम्ब जोड़ियाँ के साथ रखा जाए, खोड़ के साथ, और मैरा मांदरियाँ और चौकी चौरा को अखनूर के साथ रखा जाए। इसी प्रकार हमने कहा है कि जो शोपियान है उसको अनंतनाग रजौरी पुंछ जो पार्लियामेंट्री सीट है वहां रखा जाए, और जो बिजबिहाड़ा है जो सेंट्रल कश्मीर के अंदर है उसको आप श्रीनगर की सीट के साथ जोड़िए, जो कि रजौरी पुंछ के साथ अनंतनाग में है। तो ये कुछ एक सुझाव भारतीय जनता पार्टी ने दिए हैं। उसी प्रकार कुछ सांबे से सुझाव थे, कुछ यहाँ पुरखू कोर्ट जो पटवार सर्कल है वहाँ के लोगों के कुछ सुझाव थे। तो ऐसे अनेक प्रकार के सुझावों को यहाँ रखा गया है। वो हमारा प्रयास है कि इस प्रकार रजौरी पुंछ से बहुत सारे सुझाव हैं। रजौरी की तीनों की और पुंछ की तीनों की तीनों सीटें एसटी रिजर्व हो गई थी, तो वहाँ से बात आई थी। वहाँ हमारे एक बड़े जो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं जनाब मोहतरम चिश्ती साहब, उन्होंने इसके लिए काफ़ी प्रयास किया है। और वहीं और भी हमारी कोशिश है, और हमारे मेंबर पार्लियामेंट्स ने वो तमाम रिक्वेस्ट्स अपने डाइसेंटिंग नोट में भेजी हैं।
इलेक्शंस ये
अब इस पर फाइनल फैसला जो है वो परिसीमन आयोग ने लेना है।
मतलब आपने नहीं लेना। <laughs> आरोप तो आप पर खुलकर लग रहे हैं ना, मतलब कि जो गेम है वो आपके हाथ में है, आप अपने हिसाब से कॉन्स्टिट्यूएंसी डिजाइन करते हैं और उसी अकॉर्डिंगली आप बीजेपी को जो है वो मजबूत कर रहे हैं।
पुरानी कहावत है कि जो जिस पेड़ के ऊपर अधिक फल होते हैं पत्थर भी वहीं आते हैं।
मतलब इसके लिए आप मानसिक तौर पर तैयार हैं जी।
पूरी तरीके से।
अच्छा, मुझे ये बताइए कि
मुझे अपने काम पर ध्यान होता है। चाणक्य ने कहा था हमेशा अपनी लाइन बढ़ाओ, अपने काम पर ध्यान दो, अपना समय और अपनी एनर्जी कभी ज़ाया मत करो। इसलिए हम हमेशा अपने लक्ष्य की प्राप्ति की ओर पूरे ध्येय निष्ठा से काम करते हैं। दाएं बाएं आलतू फालतू क्या होता है इस पर हमारा ध्यान।
इलेक्शंस को लेकर क्या संभावना है, कब तक हो पाएंगे जम्मू कश्मीर?
माननीय गृह मंत्री जी ने कहा है कि जैसे ही जम्मू कश्मीर में परिसीमन का काम पूरा होगा, उसके छः आठ महीने के बाद जम्मू कश्मीर में असेंबली के इलेक्शंस होंगे, क्योंकि फिर जो नई विधानसभा बनी है, इलेक्टोरल रोल्स, जो सारी वोटर लिस्टें बनेंगी, उसकी सारी तैयारी होगी, फिर फाइनल कॉल हो गया, तो ये चार छः महीने का समय जो है इस प्रक्रिया में जो है लगेगा।
मतलब
मुझे लगता है कि सितंबर अक्टूबर इस साल।
इस वर्ष के अंत तक। तो ये जो वीडीसीज का दोबारा रिस्टोर होना और पीओजेके की स्कीम दोबारा से शुरू होना, ये सब इलेक्शन स्टंट तो नहीं है?
जी जी, देखिए हमारा काम है, हम सेवादार हैं जनता के। पैंतीस हजार विलेज डिफेंस कमेटीज के मेंबर्स की समस्याओं का समाधान करना एक बहुत बड़ा तारीखी फैसला है। और इसके साथ साथ जो अनपेड वीडीसीज हैं, जो रजौरी पुंछ में हैं, सुरनकोट मेंढर हिलकाका के एरिए में हैं, उनकी समस्याओं का भी समाधान होगा। बारह हजार बिजली डिपार्टमेंट के डेली वेजर्स की डीपीसी करके उनको परमानेंट किया जा रहा है। इसी प्रकार जो बाकी के डेली वेजर्स हैं, जो पीएचई डिपार्टमेंट के डेली वेजर्स हों या अन्य डिपार्टमेंटों के डेली वेजर्स हों, एनवाईसीज हों, इसके साथ साथ रूरल डेवलपमेंट में हो, नरेगा में हो, एजुकेशन डिपार्टमेंट में हो, होम गार्ड्स हों, इन सब की भी समस्याएं वन बाय वन हम हल करेंगे और आप देखेंगे।
हम्म। होंगी हल इनकी?
यकीनन क्यों नहीं होंगी, मोदी है तो मुमकिन है, सब मुमकिन है और होगा।
नहीं, हर बार लोग कहते हैं कि आप बोल देते पर होता कुछ नहीं।
तो मैं कहता हूं, जब आप पिछली बार आए थे, जब आपने पिछली बार इंटरव्यू किया था, तो बारह हजार बिजली के मुलाजिम पक्के थोड़ी हुए थे, आज आए हुए तो हुए हैं।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
फिर पिछली बार आप आप आए थे तो पैंतीस हजार वीडीसी वाले पक्के थोड़ी हुए थे, आज उनका भी ऑर्डर हो गया है वीडीसी वालों का।
हम्म, हम्म। मतलब मैं अगली बार आऊंगा तो कुछ और होगा।
यकीनन होगा।
<laughs> जी अच्छा, मुझे बताइए कि चुनावों में मुद्दा क्या लेकर जाएंगे, मतलब किस
विकास भारतीय जनता पार्टी का मिशन है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास। हम जम्मू कश्मीर की जनता को ये विश्वास दे रहे हैं कि जिस तरीके से मोदी साहब ने पूरे देश में जनता की भलाई का काम किया है, उसी प्रकार जम्मू कश्मीर में भी मोदी साहब की एक सरकार चाहिए जो यहाँ डेवलपमेंट के कामों को जो मोदी साहब पैसा भेजते हैं, गरीब, मजदूर, किसान, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, महिलाएं, पुरुष, बच्चे, बुजुर्ग, जम्मू के हों या कश्मीर घाटी के हों, सबके साथ इंसाफ हो, सबको एक नजर के साथ देखा जाए, किसी के साथ ना इंसाफी ना हो, चाहे वो गरीब है, चाहे मजदूर है, चाहे किसान है, सबकी सुनवाई हो। और डेवलपमेंट हमारा एजेंडा है, ईमानदारी से काम करेंगे, करप्शन फ्री गवर्नमेंट देंगे, नशा मुक्त जम्मू कश्मीर करेंगे। कोई ये नार्को टेररिज्म, ये जो चिट्टा, ये जो ड्रग्स, चरस, हीरोइन, गांजा, हिम्मत नहीं होगी किसी की कि जम्मू कश्मीर के, मैं कहता हूं एक भी नहीं मिलेगी आपको।
पर शराब की दुकानें तो बढ़ रही हैं, शराब की कब?
सरकार आने दो, आपने कहा ना, बीजेपी का चीफ मिनिस्टर होगा, ये सब चीजें बंद करेंगे।
हम्म।
ये जम्मू कश्मीर सेंसिटिव स्टेट है, यहाँ लोगों को ये जो शराब के धंधे हैं ना, ये बंद करेंगे। ये नशा नहीं, ये सारी नौजवान, हम अपने नौजवानों को क्या बनाएंगे?
लेकिन इस वक्त इस वक्त तो इस वक्त तो रेवेन्यू के चक्कर में वो प्रमोट ही हो रहा है ना।
देखिए, इस समय बीजेपी की सरकार नहीं है ना, बीजेपी का चीफ मिनिस्टर नहीं है ना। जिस दिन बीजेपी का चीफ मिनिस्टर होगा उस दिन आप मेरे से बात करना।
आपके आपके जम्मू कार्यालय के बाहर भी वाइन शॉप है, मैं साहब कहता हूँ लोग यहाँ लाइव देख रहे होंगे, इसीलिए मैं इस चीज से बिल्कुल नहीं, इसके बाहर नहीं, वो जो दूसरा आपके पहले वाला है, सिटी की बात करेंगे उसी के बाहर भी है, आपके शायद जहन में नहीं।
मैं कहता हूं हमारे बाहर तो एक ग्राउंड है साहब, और ये सब बंद कर देंगे साहब। और किसी ने वहां दे दी होगी, वहां वो लोकल किसी ने मार्केट में किसी ने किया होगा, लेकिन देखिए एक जगह है या बी जगह है या सी जगह है, ये मैटर नहीं करता।
हम्म, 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 सब बंद हो जाएगा।
मैटर ये करता है कि जम्मू कश्मीर जो है एक सेंसिटिव स्टेट है, हमने अपने नौजवानों की भलाई करनी है, ये शराब का धंधा नहीं चल सकता, ये नहीं चलेगा।
हम्म, ऐसी बात। वीडीसीज को लेकर मेरा आखिरी सवाल है। आपने कहा कि वीडीसीज का मसला हल हुआ, लेकिन महबूबा मुफ्ती ने कहा कि वीडीसीज को दोबारा रिज्यूम करके यह बता दिया गया कि यहाँ के सूरत हाल ठीक नहीं है। जो दावे आप लोगों ने किए थे कि अब शांति है, तो शांति तो है नहीं, वीडीसीज दोबारा से आपने रिज्यूम कर दी, क्या कहेंगे उसमें?
चलिए, महबूबा मुफ्ती साहिबा जम्मू कश्मीर की चीफ मिनिस्टर रही हैं, मैं उनके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा। मैं व्यक्तिगत कभी किसी से, मेरी पर्सनल किसी से कोई लड़ाई नहीं है, मैं कभी किसी नेता के ऊपर पर्सनल अटैक नहीं करता हूँ।
नहीं, उन्होंने, उन्होंने पार्टी के लिए बोला।
महबूबा मुफ्ती साहिबा जो है वो जम्मू कश्मीर की चीफ मिनिस्टर रही हैं, वो यूनियन मिनिस्टर रही हैं केंद्र सरकार में, वो अच्छे से जानती हैं जम्मू कश्मीर की परिस्थितियों को। रोज़ कश्मीर घाटी में भी कहीं ग्रेनेड हमला हो रहा है, कभी पुलिस और आर्मी सर्च ऑपरेशन करती है। आतंकवाद जब तक ये पाकिस्तान की नीयत ठीक नहीं होती तब तक खतरा बरकरार है। हमें अपने लोगों को बचाना है, इसीलिए वीडीसी का बहुत बड़ा काम है। जो पैंतीस हजार वीडीसी के लोगों के पक्ष में फैसला लिया गया है, ये तारीखी फैसला है और सब राजनेता जानते हैं, वो चाहे मोहतरमा महबूबा मुफ्ती साहिबा हो, मान योग डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब हो, सब जानते हैं कि वीडीसी के लोगों ने जान की बाजी लगाकर जम्मू कश्मीर के अंदर सुरक्षा में लोगों की हिफाजत की है, आतंकवाद से लोगों को बचाया है। इसलिए उनका रोल है, उनका हमने मसले हल किए हैं। बाकी के भी जो मसले हैं एक एक करके ये हमने ही हल करने हैं, ये हम ही हल करेंगे। और पूरी वो तो बने, वो तो जनता, देखिए सरकार बनाना जनता का काम है और सरकारों का काम है जनता की भलाई करना।
मतलब पूरी गारंटी है, सरकार बनाकर रहेंगे।
मोदी साहब ने जम्मू कश्मीर की जनता में बच्चे बच्चे का भला किया है। कोरोना में घर घर में फ्री राशन, मुफ्त के कोरोना वैक्सीन के टीके, पांच पांच लाख के हेल्थ कार्ड मोदी साहब ने एक एक घर में एक एक साल में पांच लाख मिलता है। किसानों के खाते में छह छह हजार, हजार हजार रुपया सोशल वेलफेयर की पेंशन गरीब लोगों के लिए, और उसके साथ प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, महिलाओं को मुफ्त गैस के कनेक्शन सिलेंडर, प्रधानमंत्री आवास योजना, स्वच्छ भारत मिशन के तहत टॉयलेट बाथरूम, जल जीवन मिशन अब जो शुरू हो चुका है, हर घर में नल और नल से पीने का शुद्ध जल, बिजली घर घर में, तो इस प्रकार के बड़े काम मोदी साहब
लेकिन, लेकिन, लेकिन बच्चे जो हैं वो सड़कों पर हैं, वो कह रहे हैं नौकरी नहीं मिल रही, आपने पुरानी वैकेंसीज जो है वो कैंसिल कर दी, उनके बारे में सोचिए ना।
ने। मैंने कहा ना, आप देखिए जनाब, अगर गवर्नमेंट डीपीसी करके बारह हजार नौजवानों को डेली वेजेस को पक्का करोगे तो दूसरी तरफ दूसरे, तो मैं कहता हूं आप देखिए ना कितनी रिक्रूटमेंट दी भी गई है।
जेकेपीएससी की बात कर रहा हूँ ना मैं।
जेके बैंक में रिक्रूटमेंट हुई, fourth class employees class fourth की, यहाँ अमित शाह साहब ने खुद जो है वो ऑर्डर्स बांटे उनको, और उसके साथ यहाँ पुलिस की भर्ती हुई, पैरामिलिट्री फोर्सेस की भर्ती हुई, आने वाले दिनों के अंदर और भर्तियां होंगी, रिक्रूटमेंट्स होगी, हर फील्ड के अंदर रिक्रूटमेंट होगी। यकीनन एक जो बॉर्डर बटालियंस का मामला आया है उसको लेकर मुझे भी कंसर्न था कि जो प्रक्रिया उनकी चूंकि फिजिकल टेस्ट्स हो चुके वो कंप्लीट होना चाहिए था।
हो चुके हैं, बिल्कुल।
उसमें मैं अपने बॉर्डर बटालियंस के बच्चों की उस आवाज़ में मेरी भी सहमति है। मैंने भी ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से बात की थी और माननीय गृह मंत्री जी से भी बात की थी। वो अगर प्रक्रिया पूरी हो जाती या जो जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन ने जो पुराने नोटिफिकेशंस थे 2019 से पहले जिनको कैंसिल किया गया था, वो मुझे लगता था कि इस ऑर्डर के बजाय वो अगर कंप्लीट कर देते तो ज़्यादा अच्छा ज़्यादा बिल्कुल, वो ज़्यादा अच्छा होता।
बेटर होता। मतलब आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं? तो कुछ रिकमेंड करेंगे आगे इनके लिए ताकि वो लोग रोज सड़कों पर होते हैं?
देखिए, मेरा काम है अपने बच्चों के साथ मिलके रहना और हर नौजवान की बुलंद आवाज़ बन के काम करना हम करते हैं।
जी।
हम गरीब हूँ, ज़ईफ हूँ, दर्दमंद हूँ, जिनका कोई नहीं है, उन उनके हमदर्द बन के
आप इनका मसला एलजी तक उठाएंगे?
देखिए, मैंने पहले भी उठाया है और वो बच्चे भी जानते हैं। मैंने उनको यहाँ के होम सेक्रेटरी साहब से मिलवाया भी था, उनके जरूर उन्होंने कुछ विषयों पर चर्चा की है, लेकिन मेरा ये मानना है कि ये मामले हल होना चाहिए।
शुक्रिया। तो बिल्कुल उन्होंने कहा कि चुनाव जो है वो इस वर्ष के अंत तक हो सकते हैं। जेपी नड्डा का जो विजिट है वो पूरा आप कहें कि चुनाव चुनावी केंद्रित ही ये विजिट रहेगा और डिलिमिटेशन को लेकर जो आरोप हैं वो बेबुनियाद है। कांग्रेस पर एक बार फिर से इन्होंने अपने ही अंदाज में हमला किया है। बाकी जो डेली वेजर्स हैं उनके लिए इन्होंने कहा कि उनके भी मसले हल होंगे। फिलहाल जो पीडीडी एम्प्लॉयज़ हैं उन्हें बड़ी राहत मिली है, लेकिन इसके अलावा जो पीएचई और बाकी महकमों में काम करने वाले डेली वेजर्स हैं उनका भी मसला हल होगा। और दावा किया कि हर किसी का मसला केवल बीजेपी ही हल करेगी। और ये भी यहाँ पर एक इशारा ज़रूर किया है कि हर किसी का स्वागत है, बेशक वो गुलाम नबी आज़ाद हो या फिर कोई दूसरा नेता, लेकिन भाजपा अब चुनावों के लिए जो है वो पूरी तरह से तैयार है। आप देख रहे हैं Jammu_Links न्यूज़। नमस्कार।